Welcome to AcadHub. आज हम पढ़ेंगे हिंदी का चैप्टर 14 Akbari Lota. लाला झाऊमल को खाने पीने की कमी नहीं थी। काशी के ठटेरी बाजार में मकान था। नीचे की दुकानों से एक सौ रुपये मासिक के करीब किराया उतर आता था। अच्छा खाते थे, अच्छा पहनते थे, पर ढाई सौ रुपये तो एक साथ आंख सेकने के लिए भी न मिलते थे। मतलब लाला झाऊमल जो थे उनके खाने पीने की तो कोई कमी नहीं थी, उनकी दुकानें थीं काशी के ठटेरी बाजार में, जिनका किराया आ जाता था एक महीने का सौ रुपये। तो वैसे कोई कमी नहीं थी, लेकिन ढाई सौ रुपये उन्हें कभी एक साथ देखने को मिले भी नहीं थे। इसीलिए जब उनकी पत्नी ने एक दिन एकाएक ढाई सौ रुपये की मांग पेश की तो उनका जी एक बार जोर से सनसनाया और फिर बैठ गया। उनकी ये दशा देखकर पत्नी ने कहा, डरिए मत, आप देने में असमर्थ हों तो मैं अपने भाई से मांग लूं। लाला झाऊमल तिलमिला उठे, क्योंकि उन्हें उसमें अपनी इंसल्ट लगी। उन्होंने रौब के साथ कहा, अजी हटो, ढाई सौ रुपये के लिए भाई से भीख मांगोगी, मुझसे ले लेना। लेकिन मुझे इसी जिंदगी में चाहिए। अजी इसी सप्ताह में ले लेना। सप्ताह से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? ये उनकी वाइफ भी उनके साथ मजाक कर रही थी। लाला झाऊमल ने रौब के साथ खड़े होते हुए कहा, आज से सातवें दिन मुझसे ढाई सौ रुपये ले लेना। अब उन्होंने अक्कड़ में ये बात कह तो दी कि मुझसे ढाई सौ रुपये ले लेना आज से ठीक सातवें दिन। अब देखो वो अरेंजमेंट कैसे करेंगे। लेकिन जब चार दिन ज्यों त्यों में यूं ही बीत गए, अब चार दिन तो उन्हें सोचते सोचते ही निकल गए और रुपयों का कोई भी प्रबंध न हो सका तो उन्हें भाई चिंता होने लगी। प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था, मतलब इज्जत का सवाल था, अपने ही घर में अपनी साख का था। देने का पक्का वादा करके अगर अब न दे सके तो मन में वो क्या सोचेगी, उसकी नज़रों में उसका क्या मूल्य रह जाएगा। अपनी वाहवाही की सैकड़ों गाथाएं सुना चुके थे, मतलब अपनी बहुत तारीफें वो अपनी वाइफ के सामने कर चुके थे। अब जो एक काम पड़ा तो चार एक चारों खाने चित्त हो रहे। तो पहली बार तो उसने पैसे मांगे ढाई सौ रुपये, अगर नहीं दिए तो भाई बहुत बड़ी बेइज्जती हो जाएगी। ये पहली बार उसने मुंह खोलकर कुछ रुपयों का सवाल किया था। पहली बार उनकी बीवी ने पैसे मांगे थे। इस समय अगर दुम दबाकर निकल भागते हैं तो फिर उसे क्या मुंह दिखाएंगे, मतलब बेइज्जती तो पक्का होनी होनी है अगर पैसे नहीं दिए। खैर एक दिन और बीता। अब पांचवें दिन घबरा कर उन्होंने पंडित बिलवासी मिश्र को अपनी विपदा सुनाई। अब बिलवासी मिश्र जो थे वो उनके दोस्त थे, उनके फ्रेंड। संयोग कुछ ऐसा बिगड़ा था कि बिलवासी जी भी उस समय बिल्कुल खुक थे। खुक मतलब खाली थे, उनके पास भी पैसे नहीं थे। उन्होंने कहा, मेरे पास है तो नहीं, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूंगा और अगर मिल गया तो कल शाम को मैं तुमसे मकान पर मिलूंगा। भाई उनके दोस्त के पास पैसे तो नहीं थे, पर उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं कहीं और से मांग के जुगाड़ करके ला दूंगा। वही शाम आज की थी, मतलब वो लास्ट शाम आ चुकी थी, हफ्ते का अंतिम दिन था।
कल ढाई सौ रुपये या तो गिन देना है या सारी हाकड़ी, हेकड़ी से हाथ धो देना है। मतलब उन्होंने सोचा, भाई ये लास्ट दिन है, कल या तो उन्हें अपनी वाइफ को पैसे देने ही देने हैं, वरना इज़्ज़त तो गंवा ही देनी है बिल्कुल। ये सच है कि कल रुपया न आने पर उनकी स्त्री उन्हें डामल फांसी पर न कर देगी। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि उनकी वाइफ उनको फांसी पर चढ़ा देगी, केवल ज़रा सा हंस देगी। अगर उन्होंने पैसे नहीं दिए वो क्या करेगी? ज़रा सा हंस देगी। पर वो कैसी हँसी होगी? कल्पना मात्र से झाऊमल में मरोड़ पैदा हो जाती है। मतलब ऐसा होता है ना किसी को देख के हम्म, इस ये तो क्या ही करेगा। मतलब वो उन्हें सोच के भी ऐसा लगने लगा यार मेरी बहुत ज़्यादा ही बेइज्जती हो रही है अब तो। आज शाम को पंडित बिलवासी मिश्र को आना था। अब उनके दोस्त ने प्रॉमिस किया था कि मैं पैसे लेके आऊँगा, यदि ना आए तो? अब भाई उन्हें टेंशन होने लग गई कि उन्होंने कहा तो था पर वो लेके नहीं आए तो, या कहीं रुपए का प्रबंध वो ना कर सके तो, भाई कहीं ऐसा हुआ कि उनको भी कहीं से पैसे ना मिले तो क्या होगा। इसी उधेड़ बुन में पड़े लाला झाऊमल छत पर टहल रहे थे। अब वो इस टेंशन की वजह से छत पे घूम रहे थे। कुछ प्यास मालूम हुई, उन्होंने नौकर को आवाज़ दी। नौकर नहीं था, खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आई। उन्होंने पानी मांगा तो उनकी वाइफ पानी लेके आ गई। वो पानी तो ज़रूर लाई पर ग्लास लाना भूल गई। केवल लोटे में पानी लिए वो प्रकट हो गई। अब वो फिर लोटा भी संयोग से वो जो अपनी बेढंगी सूरत के कारण लाला झाऊमल को सदा से नापसंद था। मतलब उनकी वाइफ पानी लेके आई एक लोटे में, जो लोटा उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। था तो नया, बिल्कुल नया ही लोटा था, साल दो साल दो साल का ही बना होगा, पर कुछ ऐसी गढ़न उस लोटे की थी कि उसका बाप डमरू और माँ चिलम रही होगी। मतलब वो बिल्कुल ही बेढंगा लोटा था, कोई शेप ही नहीं थी उसकी। लाला ने लोटा तो ले लिया पर बोले कुछ नहीं। अपनी पत्नी का अदब मानते थे और खैर मानना भी चाहिए। मतलब वो अपनी वाइफ से कुछ भी पलट के कहते नहीं थे। उनको लोटा पसंद नहीं था पर उन्होंने फिर भी कुछ भी नहीं कहा, ले लिया उन्होंने। जो पति अपनी पत्नी का न हुआ वो कैसा पति? मतलब अपनी भाई बीवी की बात तो माननी ही चाहिए। फिर उन्होंने ये भी सोचा कि लोटे में पानी ना दे तब भी गनीमत है, अभी अगर चूं कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा। मतलब भाई अगर उन्होंने ये कह दिया लोटे में पानी क्यों लाई हो, ग्लास में लाओ, तो क्या पता उनकी वाइफ चिढ़ के कल को उन्हें बाल्टी में खाना दे दे, तब क्या करना बाकी रह जाएगा, वो तो नहले बदहला होगा ही। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे। उस समय वो छत की मुंडेर के पास ही खड़े थे। जिन बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में ये नियम बनाए थे कि खड़े खड़े पानी ना पियो, सोते समय पानी ना पियो, दौड़ने के बाद पानी ना पियो, उन्हें पता नहीं कभी ये भी नियम बनाया या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कुछ नहीं कहा है। अब वो क्या सोच रहे थे पानी पीते पीते कि भाई छत की बाउंड्री के पास खड़े होकर पानी पी रहे थे। जैसे हमारे बड़े लोग मना करते हैं ना कि भाई अभी दौड़ के आओ भी पानी मत पियो, पसीना सुखा लो पहले, खड़े होकर पानी मत पियो। तो वो सोच रहे थे कहीं ऐसा तो नहीं कोई ऐसा भी नियम हो कि छत की बाउंड्री के पास खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। लाला झाऊमल मुश्किल से दो एक घूंट पी पाए होंगे कि न जाने कैसे उनका हाथ हिल उठा और लोटा उनके हाथ से छूट गया। लोटे ने दाएँ देखा न बाएँ, वो नीचे वाले गली की ओर चल पड़ा। अपने वेग में उल्का को लजाता हुआ वो आँखों से ओझल हो गया। मतलब वो बाउंड्री पे खड़े होकर पानी पी रहे थे और एकदम से लोटा उनके हाथ से छूट गया और वो एकदम गली में गिरा एकदम तेज़ी से और उनकी आँखों के आगे से गायब हो गया। किसी ज़माने में न्यूटन नाम के किसी खुराफाती ने पृथ्वी की आकर्षण शक्ति नाम की एक चीज़ ईजाद की थी। कहना ना होगा कि ये सारी शक्ति इस समय लोटे के पक्ष में थी। मतलब कि गुरु गुरुत्वाकर्षण की वजह से वो लोटा एकदम इतनी तेज़ी से नीचे गिरा कि उन्हें तो पता ही नहीं चला कि भाई वो गया कहाँ, किस तरफ़ गया लुढ़क के। लाला को काटो तो बदन में खून नहीं, मतलब वो एकदम खड़े के खड़े रह गए, एकदम सन्न। ऐसी चलती हुई गली में ऊँचे तिमंजले से भरे हुए लोटे का गिरना हँसी खेल नहीं है। मतलब वो भरी हुई गली थी, लोग आते जाते रहते थे, नीचे दुकानें थी, मार्केट था और पानी से भरा हुआ लोटा तीसरी मंजिल से नीचे गिरे। ये लोटा न जाने किस अनाधिकारी के झोंपड़े पर काशीवास का संदेश लेकर पहुंचेगा। काशीवास मतलब स्वर्गवास हो जाए, वो बंदा सीधे काशी ही ले जाए उसको। अगर किसी के सिर पे गिर पड़ा तो क्या होगा भाई, वो तो ऊपर ही पहुँच जाएगा ना। कुछ हुआ भी ऐसा ही, गली में जोर का हल्ला उठा, एकदम से भाई शोर हो गया। लाला झाऊमल जब तक दौड़कर नीचे उतरे तब तक एक भारी भीड़ उनके आँगन में घुस आई। लाला झाऊमल ने देखा कि इस भीड़ में प्रधान पात्र एक अंग्रेज है जो नक्शिक से भीगा हुआ है। नक्शिक से मतलब नाक से लेके, मतलब सॉरी, शिक से लेके नखून के पैर तक, पैर के नखून तक, सॉरी, वहाँ तक ऊपर से लेके नीचे तक पूरा भीगा हुआ है। और जो अपने एक पैर को हाथ से सहलाता हुआ दूसरे पैर पर नाच रहा है। उसी के पास अपराधी लोटे को भी देखकर लाला झाऊमल ने फौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। मतलब पहले उन्होंने क्या देखा, अंग्रेज को जो एक पूरा भीगा हुआ था, एक पैर पे नाच रहा था, मतलब उस, और एक तरफ लोटा पड़ा था। तो उन्हें समझ में आ गया कि भाई ये लोटा इनके पैर पे आके गिरा है। गिरने से पहले लोटा एक दुकान के साइबान से टकराया। वहाँ टकरा कर उस दुकान पर खड़े उस अंग्रेज को उसने सांगोपांग स्नान कराया और फिर उसी के बूट पर आ गिरा। साइबान मतलब जो छत होती है ना, थोड़ी सी जो निकाल देते हैं, जैसे टीन पड़ी होती है ऐसे, पहले वो लोटा उस पर गिरा, उसके बाद एकदम से उसका पानी छलक के उस अंग्रेज के ऊपर गिरा और वो लोटा क्या उसके बूट पे आके गिर गया।
उस अंग्रेज़ को जब मालूम हुआ कि लाला झाऊमल ही उस लोटे के मालिक हैं तो उसने केवल एक काम किया, अपने मुँह को खोलकर खुला ही छोड़ दिया। लाला झाऊमल को आज ही ये मालूम हुआ कि अंग्रेज़ी भाषा में गालियों का ऐसा प्रकांड कोश है। मुँह को खुला छोड़कर खुला ही छोड़ दिया मतलब भाई उसने नॉन स्टॉप बोलना शुरू कर दिया, गालियाँ देना शुरू कर दिया। तब लाला झाऊमल को पता चला, ओहो, इंग्लिश में भी इतनी गालियाँ दी जाती हैं। इसी समय पंडित बिलवासी मिश्र बिलवासी मिश्र कौन थे? उनके दोस्त, जिन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो आज पैसे लेकर आएँगे। भीड़ को चीरते हुए आँगन में आते दिखाई पड़े। उन्होंने आते ही पहला काम ये किया कि उस अंग्रेज़ को छोड़कर और जितने आदमी आँगन में घुस आए थे, सबको बाहर निकाल दिया। उसने क्या किया? आए, सिर्फ़ अंग्रेज़ को छोड़ा और सबको बाहर भगा दिया उनके आँगन से कि बाहर निकलो। फिर आँगन में कुर्सी रखकर उन्होंने साहब से पूछा, आपके पैर में शायद कुछ चोट आ गई है, अब आप आराम से कुर्सी पर बैठ जाइए। वो कुर्सी लाए और उस अंग्रेज़ को कुर्सी पर बिठा दिया। साहब बिलवासी जी को धन्यवाद देते हुए बैठ गए और लाला झाऊमल की ओर इशारा करके बोले, आप इस शख्स को जानते हैं? ये उन्होंने किसने बोला? अंग्रेज़ ने। कि तुम इसे जानते हो क्या? तो उन्होंने कहा, बिल्कुल नहीं। और मैं ऐसे आदमी को जानना भी नहीं चाहता जो निरीह राह चलतों पर लोटे के वार करे। जो उनके दोस्त थे वो बोले, भाई मैं नहीं जानता ये आदमी कौन है और मैं ऐसे लोगों को जानना भी नहीं चाहता जो बेचारे बेकसूर लोगों पर अपने लोटे से वार कर रहा है, उनको मार रहा है। मेरी समझ में he is a dangerous lunatic. उन्होंने बोला, यानी ये एक खतरनाक पागल है। उस अंग्रेज़ ने कहा कि भाई मुझे तो लगता है ये बहुत ही कोई पागल है। तो फिर उसने बोला, बिलवासी ने, नहीं, मेरी समझ में he is a dangerous criminal, मुझे तो लगता है ये कोई खतरनाक मुजरिम है। अब परमात्मा ने लाला झाऊमल की आँखों को इस समय कहीं देखने के साथ खाने की भी शक्ति दी होती ना, तो वो निश्चय ही अब तक बिलवासी जी को अपनी आँखों से खा चुके होते, क्योंकि उनका दोस्त उनके सामने बैठ के अंग्रेज से कह रहा है कि भाई ये तो क्रिमिनल है, मैं तो इस आदमी को जानता भी नहीं हूँ। तो वो उन्हें क्या घूर घूर के देख रहे थे, वो कुछ समझ नहीं पाते थे कि बिलवासी जी को इस समय हो क्या गया है भाई। साहब ने बिलवासी जी से पूछा, ठीक है तो ये क्रिमिनल है तो भाई इसका क्या करना चाहिए? अब देखो आगे क्या होता है। हम्म बिलवासी जी ने क्या कहा, पुलिस में इस मामले की रिपोर्ट कर दीजिए। अब बिलवासी जो उनके दोस्त थे ना, वही उनको आइडिया दे रहे हैं कि आप इस मामले की ना पुलिस में रिपोर्ट कर दो, जिससे ये आदमी फ़ौरन हिरासत में ले लिया जाए। अंग्रेज़ ने पूछा, पुलिस स्टेशन है कहाँ? पास ही है, चलिए मैं बताऊँ। चलिए अभी चला। आपकी मतलब उसने क्या बोला बिलवासी जी ने कि ठीक है मैं अभी चलता हूँ, आपकी इजाज़त हो तो पहले मैं इस लोटे को इस आदमी से खरीद लूँ। क्यों जी बेचोगे? मैं पचास रुपए तक इसके दाम दे सकता हूँ। वो क्या कर रहे थे, उन्होंने उसको पूछा, झाऊ मल झाऊ जो थे उनके दोस्त की भाई मैं जा रहा हूँ स्टेशन इनके साथ, लेकिन उससे पहले मैं इस लोटे को खरीद लूँ। क्यों भाई पचास रुपये में इस लोटे के बेचोगे? लाला झाऊ मल तो चुप रहे, वो तो समझ ही नहीं पा रहे थे कि भैया ये क्या हो रहा है, ये ऐसे क्यों बोल रहा है, लोटा क्यों खरीदना है, ये खुद पुलिस के पास लेके जा रहे हैं इसे।
तो उस साहब ने पूछा, इस रद्दी लोटे के आप पचास रुपए क्यों दे रहे हैं? भाई उस अंग्रेज़ को भी समझ में नहीं आया कि ये टूटा फूटा सा लोटा इसका क्या है ऐसा? तो उन्होंने बोला, आप इस लोटे को रद्दी बताते हैं? आश्चर्य, मैं तो आपको एक विज्ञ और सुशिक्षित आदमी समझता था। तो बिलवासी ने क्या बोला, हे भगवान, आप इस लोटे को इतना रद्दी बता रहे हो, मुझे तो लगा था आप बड़े ज्ञानी हो, आपको तो हर चीज़ पता होगी, आप तो पढ़े लिखे इंसान हो। आखिर बात क्या है, कुछ बताइए भी, अंग्रेज़ ने बोला। जनाब, ये एक ऐतिहासिक लोटा जान पड़ता है। ऐतिहासिक मतलब इतिहास में जो बहुत ही पुराना हो। जान पड़ता है क्या? मुझे तो पूरा विश्वास है। वो, ये वो प्रसिद्ध अकबरी लोटा है जिसकी तलाश में संसार भर के म्यूजियम परेशान हैं। उन्होंने क्या बोला, भाई ये तो अकबर के ज़माने का लोटा है, ये अकबरी लोटा, सारी दुनिया की म्यूजियम इसको ढूंढ रहे हैं। उन्होंने कहा, ये बात? जी जनाब, सोलहवीं शताब्दी की बात है। बादशाह हुमायूं शेर साल से हार कर भागा था और सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। एक अवसर पर प्यास से उसकी जान निकल रही थी। उस समय एक ब्राह्मण ने इस लोटे से पानी पिलाकर उसकी जान बचाई थी। हुमायूं के बाद अकबर ने उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे उस लोटे को ले लिया था। अब वो क्या कर रहे हैं, उसको वो ना कहानी सुना रहे हैं पुरानी कि ये देखो ये लोटा कैसे, अकबरी लोटा क्यों है। तो उस लोटे को ले लिया था और इसके बदले में उसे इसी प्रकार के दस सोने के लोटे दिए थे। ये लोटा सम्राट अकबर को बहुत ज़्यादा प्यारा था। क्या था ये लोटा? उनको बहुत प्यारा लगता था। इसी से इसका नाम अकबरी लोटा पड़ा। वो बराबर इसी से वजू करता था। ठीक है, सन सत्तावन तक इसके शाही घराने में रहने का पता है सबको, पर इसके बाद ये लापता हो गया वो लोटा। कलकत्ता के म्यूजियम में इसका प्लास्टर का मॉडल रखा हुआ है। पता नहीं ये लोटा इस आदमी के पास कैसे आ गया। म्यूजियम वालों को पता चले तो फैंसी दाम देकर खरीद ले जाएँगे। फैंसी मतलब कि अगर म्यूजियम वालों को पता चल गया ना तो भाई वो बहुत सारे पैसे देके भी इस लोटे को खरीद लेंगे। अब जो वो जो अंग्रेज था वो तो ध्यान से सुन रहा था सारी बातें। इस विवरण को सुनते सुनते साहब की आंखों पर लोभ और आश्चर्य का ऐसा प्रभाव पड़ा कि वो कौड़ी के आकार से बढ़कर पकौड़ी के आकार की हो गई। आंखों की बात चल रही है कि भाई वो छोटी छोटी आंखें थी, पर वो सुन के एकदम से लालच और आश्चर्य की उनकी आंखें ऐसी पकौड़ी जैसी बड़ी बड़ी हो गई। उसने बिलवासी बिलवासी जी से पूछा, तो आप इस लोटे का क्या करोगे? ठीक है, उन्होंने कहा, मुझे पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह का शौक है। तो अंग्रेज बोला, मुझे भी पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह करने का शौक है। जिस समय ये लोटा मेरे ऊपर गिरा था उस समय मैं यही कर रहा था। उस दुकान से पीतल की कुछ पुरानी मूर्तियां खरीद रहा था। जो कुछ हो, लोटा तो मैं ही खरीदूंगा। ठीक है, अब वो बोलने लगा कि भाई ये लोटा मैं खरीदूंगा। तो उन्होंने बोला, वाह, आप कैसे खरीदेंगे? मैं खरीदूंगा, ये मेरा हक है। तो उन्होंने पूछा, हक है? उन्होंने बोला, अंग्रेज ने, ज़रूर हक है। ये बताइए कि उस लोटे के पानी से आपने स्नान किया था या मैंने?
तो उन्होंने बिलवासी जी ने बोला कि भाई स्नान तो आपने किया था क्योंकि वो आपके ऊपर ही गिरा था। उन्होंने पूछा, वो आपके पैरों पर गिरा था या मेरे? तो फिर उन्होंने कहा, आपके। अंगूठा उसने आपका भुड़ता किया था या मेरा? क्योंकि अंगूठा कुचल गया उनका भाई उससे। उन्होंने बोला, आपका। तो अंग्रेज़ बोले, इसीलिए इसे खरीदने का हक मेरा है। वो बोले, ये सब बिल्कुल बकवास है, दाम लगाइए, जो अधिक दे वो इसे ले जाए। तो अंग्रेज़ बोला, यही सही, आप इसका पचास रुपये लगा रहे थे तो मैं सौ देता हूँ, मैं डेढ़ सौ देता हूँ, मैं दो सौ देता हूँ, अजी मैं ढाई सौ देता हूँ। ये कहकर बिलवासी जी ने ढाई सौ के नोट लाला झाऊमल के आगे फेंक दिए। ठीक है, बिलवासी जी बोले, भाई मैं तो ढाई सौ रुपये दे दूँगा इस लोटे के। अब साहब को भी ताव आ गया। भाई उन्होंने बोला, आप ढाई सौ रुपये देते हैं तो मैं पाँच सौ रुपये देता हूँ। अब चलिए। बिलवासी जी अफसोस के साथ अपने रुपए उठाने लगे, मानो अपनी आशाओं की लाश उठा रहे हों। मतलब बिल्कुल सैड शक्ल बनाई उन्होंने, अपने पैसे उठा लिए। साहब की ओर देखकर उन्होंने कहा, लोटा आपका हुआ, ले जाइए, मेरे पास ढाई सौ रुपये से अधिक नहीं है। तो अंग्रेज ने किया क्या, पाँच सौ रुपये दे दिए थे उसी लोटे के। ये सुनना था कि साहब के चेहरे पर प्रसन्नता की कूची गिर गई, मतलब शक्ल एकदम चमक गई उनकी खुशी से। उसने झपट कर लोटा उठा लिया और बोला, अब मैं हंसता हुआ अपने देश को लौटूँगा। मेजर डगलस की डींगें सुनते सुनते मेरे कान पक गए थे। उन्होंने पूछा, ये मेजर डगलस कौन है? मेजर डगलस मेरे पड़ोसी हैं। पुरानी चीज़ों के संग्रह करने में मेरी उनकी होड़ रहती है। होड़ मतलब कंपटीशन रहता है। गत वर्ष वो हिंदुस्तान आए थे और यहाँ से जहांगीरी अंडा ले गए थे। जहांगीरी अंडा? हाँ, जहांगीरी अंडा। मेजर डगलस ने समझ रखा था कि हिंदुस्तान से वो ही अच्छी चीज़ें ला सकते हैं। तो उन्होंने पूछा, पर ये जहांगीरी अंडा क्या है? आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने नूर जहां से जहांगीर का प्रेम कराया था। जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, नूर जहां ने उसके दूसरे कबूतर को भी उड़ाकर बताया था कि ऐसे। इसके, उसके इस भोलेपन पर जहांगीर दिलोजान से निछावर हो गया। उसी क्षण से उसने अपने को नूर जहां के हाथ कर दिया, मतलब उन्हें प्यार हो गया था उनके भोलेपन से। कबूतर का ये एहसास वो कभी नहीं भूला। उसने उसके एक अंडे को बड़े जतन से उसने रख के छोड़ दिया संभाल के। एक बिल्लौर की हांडी में वो उसके सामने टंगा रहता था। बाद में वही अंडा जहांगीरी अंडे के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी को मेजर डगलस ने पार साल, मतलब पिछले साल, पार साल दिल्ली में एक मुसलमान सज्जन से तीन सौ रुपये में खरीदा था। ये बात? ओहो, हाँ। तो उन्होंने कहा, हाँ, पर अब मेरे आगे दून नहीं ले सकते।
दून मतलब मेरे आगे वो नहीं रह सकते। मेरा अकबरी लोटा उनके जहांगीरी अंडे से भी एक मुश्त पुराना है। इस रिश्ते से तो आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ, उन्होंने बोला। अब साहब ने लाला झाऊमल को पाँच सौ रुपये देकर अपनी राह ली। लाला झाऊमल का चेहरा इस समय देखते बनता था। जान पड़ता था कि मुँह पर छह दिन की बढ़ी हुई दाढ़ी का एक एक बाल मारे प्रसन्नता के लहरा रहा है। छह दिन, क्योंकि छह दिन से उनको टेंशन थी ना, ढाई सौ रुपए की कैसे देंगे कैसे देंगे। अब वो अंग्रेज़ तो चला गया लोटा लेके। अब उन्होंने अपने देव से पूछा, बिलवासी जी, मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आए, पर आपके पास तो थे नहीं। तो उन्होंने बोला, आप मेरे लिए ढाई सौ रुपये लेकर आए हो, पर आपके पास तो थे ही नहीं। तो उन्होंने कहा, इस भेद को मेरे सिवाय ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊँगा। बेलवासी जी बोले, भाई देखो मेरे पास नहीं थे, पर मैं ये कहाँ से लाया हूँ, इस ये तो सिर्फ भगवान ही बता सकता है और मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताऊँगा कि ये ढाई सौ रुपये मैं कहाँ से लाया। पर आप चले कहाँ, अभी मुझे आपसे काम है दो घंटे तक। तो उन्होंने कहा, दो घंटे? हाँ और क्या, अभी मैं आपकी पीठ ठोकर शाबाशी दूँगा, एक घंटा इसमें लगेगा, फिर गले लगाकर धन्यवाद दूँगा, एक घंटा इसमें भी लग जाएगा। अच्छा पहले पाँच सौ रुपये गिनकर सहेज लीजिए। भैया उन्होंने क्या किया था, उन्होंने पाँच सौ रुपये उल्लू बना के ले लिए थे उस अंग्रेज से। वो दोनों दोस्त अब क्या कर रहे थे भाई, खुश हो रहे थे कि ठीक है भैया अब तुम शाबाशी दूँगा और तुम्हें गले लगाऊँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, पहले तुम अपने पैसे गिन लो पाँच सौ रुपये और उनको रख लो संभाल के। रुपया अगर अपना हो तो उसे सहेजना एक ऐसा सुखद मनमोहक कार्य है कि मनुष्य उस समय सहज में ही तन्मयता प्राप्त कर लेता है। लाला झाऊमल ने अपना कार्य समाप्त करके ऊपर देखा, पर बिलवासी जी इस बीच अंतर्ध्यान हो गए। अब उन्होंने पाँच सौ रुपये गिने, पर वो इतने ज़्यादा मगन हो गए पैसे गिनने में कि उन्हें यही नहीं पता चला कि उनके दोस्त वहाँ से कब चले गए। बिलवासी जी उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। जो उनके दोस्त थे वो घर तो चले गए, पर भाई वो भाई देर रात तक उनको नींद नहीं आई। वो चादर लपेटे चारपाई पर पड़े रहे। एक बजे वो उठे, रात के एक बजे, धीरे, बहुत धीरे से अपनी सोई हुई पत्नी के गले से उन्होंने सोने की वो सिकड़ी निकाली जिसमें एक ताली बंधी हुई थी, मतलब उनके गले का धागा निकाला जिसमें एक चाबी बंधी थी। फिर उसके कमरे में जाकर उन्होंने उस ताली से संदूक खोला, उसमें ढाई सौ के नोट ज्यों के त्यों रखकर उन्होंने उसे बंद कर दिया। फिर दबे पांव लौटकर ताली को उन्होंने पूर्ववत अपनी पत्नी के गले में डाल दिया। अब समझ में आया आपको कि उन्होंने पैसे कहाँ से लिए थे? वो ढाई सौ अपनी पत्नी के संदूक से चुराए थे, मतलब बिना पूछे लेके गए थे अपने दोस्त की मदद करने के लिए। इसके बाद उन्होंने हंस कर अंगड़ाई ली। दूसरे दिन सुबह आठ बजे तक चैन की नींद सोए। टेंशन खत्म, उनकी भी टेंशन खत्म। और उन्होंने चालाकी से कैसे अपने दोस्त को ढाई सौ की जगह पाँच सौ रुपये दिलवा दिए उस बकवास से लोटे के जो टेढ़ा मेढ़ा था।
तो ये कहानी लिखी थी अन्नपूर्णानंद वर्मा ने। कैसी लगी आपको ये कहानी? मुझे कमेंट कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना। और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।